आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ महाराष्ट्र स्टेट के आ, होटल मैनेजमेंट के जो बेस्ट कॉलेजेस है उसके बारे में, और साथ ही साथ मैं इस होटल मैनेजमेंट के कॉलेज के Cut Off के बारे में, Fees के बारे में और अदर इंफॉर्मेशन के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि ये आपके लिए हेल्पफुल होगा for the academic year 2022 sorry 23 and 24 के लिए। चलिए मूव ऑन करते हैं हम। यहाँ पे हम देख रहे हैं first year of professional under graduation technical course in hotel management and catering technology, जो कि ये जो डेटा है वो 2022 एंड 2023 के बेस पे लिया गया है, यानी कि जो Cut Off Fees और अदर इंफॉर्मेशन है ये महाराष्ट्र सीईटी सेल्स के थ्रू जो अपलोड किए गए डेटाज है वहाँ से लिया गया है। प्योरली बेस है महाराष्ट्र सीईटी सेल्स के ऑफिशियल वेबसाइट के डेटा से, राइट। तो चलिए मूव ऑन करते हैं। महाराष्ट्र स्टेट में हम देखने वाले हैं कि ऐसे कितने होटल मैनेजमेंट के कॉलेजेस है जो एडेड है और जो अनएडेड है। एडेड मीन्स जो गवर्नमेंट के अंडर आते हैं जिसमें Fees कम होती है, और अनएडेड that is mean जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं जिसमें Fees ज़्यादा होती है as compare to the government college. Okay, लेकिन कॉलेज के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा legend for the seat type, यानी कि जो सीट होती है वो किस तरीके से डिवाइड की जाती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं आपको होम यूनिवर्सिटीज़, होम यूनिवर्सिटी मतलब कि एक पर्टिकुलर एरियाज है वहाँ पे एक यूनिवर्सिटीज़ होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर मुंबई में रहते हो तो मुंबई यूनिवर्सिटी एक है, ठीक है। मुंबई यूनिवर्सिटी के under number of the colleges आते हैं, तो that is में वो हो जाएगा होम यूनिवर्सिटी। जितने भी कॉलेजेस मुंबई यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं वो सब क्या हो जाएंगे, होम यूनिवर्सिटी। इसीलिए इसका कोड होगा एच। याद रखिए होम यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो उसका कोड होगा आपके पास एच। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो अदर देन होम यूनिवर्सिटी, यानी कि जो पर्टिकुलर जैसे कि मुंबई यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी कॉलेजेस आते हैं वो होम यूनिवर्सिटी हो गया, और उसके बियॉन्ड कोई दूसरा कोई कॉलेजेस कॉलेजेस है जो मुंबई यूनिवर्सिटी के अंडर नहीं आता है तो उसको हम बोलेंगे अदर देन होम यूनिवर्सिटी, जिसका कोड होगा ओ। नेक्स्ट है स्टेट लेवल के जो कॉलेजेस होते हैं, यानी कि अब जो हम देख रहे हैं वो बेसिकली स्टेट लेवल के बेसिस पे ही देख रहे हैं, ठीक है, महाराष्ट्र स्टेट के बेसिस पे। एंड नेक्स्ट थिंग है एम आई, ऐसा कोड आएगा that is mean minority seat. जब भी आपको सीट अलॉट होगा तो उसमें एम आई करके आएगा, तो that is mean minority seat, या कॉलेज के पास कितने माइनॉरिटी सीट अवेलेबल है वो भी यहाँ पे एम आई कोड से रिप्रेजेंट होके आएगा। जी फॉर जनरल्स, यानी कि आपका जो कास्ट है वो जनरल्स होगा, ठीक है। लेडीज यहाँ पे एल फॉर लेडीज होगा, ठीक है। ये सब कोड है, आपको सीट अलॉट होते समय या जब सीट आपको मिलेगा तो इसके सामने ये सब कोड लिखे होंगे, राइट। पी डब्ल्यू डी आर मतलब कि PWD common reserve seat, ठीक है, इनका जो कॉमन रिजर्व सीट है उसके बेसिस पे इधर पे सीट के आगे ऐसा नाम लिखा होगा या कोड लिखा होगा, ठीक है। डी ई एफ आर ये डिफेंस कॉमन रिजर्व सीट, ठीक है, ये भी सीट होता है कॉलेज के अंदर, जिसकी वजह से जो आपके कट ऑफ है वो डिवाइड हो जाते हैं, यानी कि जो आपके कट ऑफ है वो इंक्रीज और डिक्रीज में दिखाई देते हैं, ठीक है, इतने सारे सीट की वजह से। नेक्स्ट है कि पीडब्ल्यूडी यानी कि पर्सनल पर्सन विथ डिसेबिलिटीज, यानी कि ऐसे पर्सन जो डिसेबिलिटी है फिजिकली, ठीक है, तो उनका भी कट ऑफ होता है, इसीलिए आपकी सीट कम हो जाती है कॉलेजेस में एंड कट ऑफ फिर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है डी ई एफ यानी कि डिफेंस के लिए, और नेक्स्ट है मेरिट नंबर, आपको मेरिट नंबर आएगा जब आप सी टी सेल्स के थ्रू ये डिक्लेयर किए जाने वाले, अलॉट किए जाने वाले सीट में आप देखोगे तो आपको मेरिट नंबर होगा। तो ये मेरिट नंबर होता है स्टेट जनरल मेरिट नंबर के बेसिस पे या महाराष्ट्र कैंडिडेट और ऑल इंडिया कैंडिडेट के बेसिस पे होता है, ठीक है। तो ये लेजेंड फॉर द सीट है, यानी कि जो सीट है कॉलेजेस में वो किस तरीके से डिवाइड है डिफरेंट टाइप्स में, राइट। नेक्स्ट वन हम मूव ऑन करते हैं अभी अपने एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो जो आपका एडमिशन प्रोसेस होगा वो ऑनलाइन मोड के थ्रू होगा, यानी कि जो आपको फॉर्म फिलअप करना है वो ऑनलाइन मोड के थ्रू होगा। जैसे कि अभी आपने सीईटी के एग्जाम दिए होंगे, ठीक है, आपके आउटकम भी आ गए, यानी कि रिजल्ट्स भी आ गए हैं, ठीक है, होटल मैनेजमेंट के। देन यहाँ पे अब आपको जो फॉर्म भरना है कॉलेजेस के वो ऑनलाइन बेसिस पे भरना है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट, आपको फॉर्म फिलअप करते समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट नीड हो सकती है, या आपको फिजिकली जब आप फॉर्म सबमिट करने जाओगे, वैसे तो ऑनलाइन होता है, जब आपको सीट अलॉट हो जाती है कॉलेज के अंदर तो वहाँ पे आके आपको डॉक्यूमेंटेशन करना होता है और वहाँ पे फीस आपको पे करनी होती है। तो डॉक्यूमेंटेशन के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट नीड है ये मैं आपको बताऊंगा। फर्स्ट आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए, अगर आपने कास्ट सर्टिफिकेट इंसर्ट किया हुआ है, मतलब कास्ट आपने बताया हुआ कि आपका S C, S T, O B C, ठीक है, V J, D T, S, ये जितने भी कास्ट है वो आपने अगर फॉर्म फिलअप करते समय इंटर किए हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप महाराष्ट्र स्टेट से कहीं और दूसरे स्टेट में हो, आप ट्रांसफ़र कर रहे हो महाराष्ट्र स्टेट में, तो आपको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आप फिजिकल डिसेबिलिटी हो या डिसेबल हो तो उस समय आपको फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की नीड लगेगी। अगर आप कहीं पे एम्प्लॉयड हो, ठीक है, तो वहाँ पे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लगेगा, राइट, और आपको एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी लगेगा, राइट। तो ये डॉक्यूमेंट है आपके, इस डॉक्यूमेंट को आप कैरी करो और उसको प्रॉपर स्कैन करके रख लो, ताकि जब आप फॉर्म फिलअप करो तो ये अपलोड कर सको।
नेक्स्ट वन आते हैं आप कॉलेज के बारे में। देखिए महाराष्ट्र स्टेट में ऐसे कितने सारे बेस्ट कॉलेजेस है फॉर द होटल मैनेजमेंट, इसमें से एडेड क्या है और अनएडेड क्या है। जैसे फर्स्ट वन आप देख सकते हो, ठीक है, ग्रामीण technical, Gramin technical and management campus Nanded, ठीक है, इसका इंस्टीट्यूट कोड देख सकते हो आप 2508 है, राइट, ये नांदेड़ में आएगा, ओके। और इसका होम यूनिवर्सिटी, जैसे मैं बात कर रहा था एच यानी कि होम यूनिवर्सिटी, तो इनके होम यूनिवर्सिटी है स्वामी रामानंद तीर्थ, ठीक है, मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी, ये भी नांदेड़ में ही है, ठीक है। और ये यूनिवर्सिटी का नाम है यहाँ पे, ये पूरा आपको यूनिवर्सिटी का नाम दिया गया। इसके अंडर अगर आप आते हो तो आपका होम यूनिवर्सिटी आता है और होम यूनिवर्सिटी में फ़ीस कुछ कम है, ठीक है। अगर मैं इसके स्टेटस की बात करूँ, यानी कि ये कॉलेज एडेड है या अनएडेड है, तो बेसिकली ये कॉलेज अनएडेड नॉन माइनॉरिटीज़ में आता है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, अगर मैं फ़ीस की बात करूँ तो इनका 85,000 पर ईयर का फ़ीस होगा, यानी कि फर्स्ट ईयर का फ़ीस तो 85 है, इसके बाद ये इंक्रीज भी हो सकता है और डिक्रीज हो सकता है as per the college norms. Next अगर मैं कोर्स की ड्यूरेशंस की बात करूँ तो 4 इयर्स की कोर्स है ये बेसिकली, तो आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हो कि आपका 4 इयर्स का फ़ीस कितना जाएगा। ये सिर्फ फ़ीस है और अदर जितने भी आपके कोर्सेज में इन्वॉल्वमेंट होंगे चार्जेस या कुछ और, तो वो अलग से होंगे, लेकिन 85,000 यहाँ पे आपके पर ईयर का फीस है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे कट ऑफ की बात करूँ तो इसमें बेसिकली कट ऑफ होता है वो 3 राउंड से होता है, ठीक है, मतलब CAP round 1, CAP round 2 and CAP round 3। तो मतलब आपके पास 3 चांसेस होते हैं कॉलेज में एडमिशन्स के लिए। तो फर्स्ट यहाँ पे देख सकते हो इस ग्रामीण टेक्निकल मैनेजमेंट कैंपस नांदेड़, नांदेड़ में एडमिशन्स लेने के लिए CAP Round 1 में जो कट ऑफ था इसका 46.51 का था, ठीक है। देन इसके बाद CAP Round 2 में भी सेम किया गया एंड CAP Round 3 में भी सेम, यानी कि इसमें कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं किया गया, राइट। अगर मैं बात करूँ इस कॉलेज के CAP Round 1 2 3 में, ठीक है, इसमें भी डिफरेंट टाइप से सीट आ जाती है। चलिए CAP Round 1 2 3 के डिफरेंट टाइप के सीट के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो CAP Round 1 2 3 है उसमें आपका होम यूनिवर्सिटी में सीट डिवाइड हो जाता है, other than home university all India, फिर economic weaker section and tuition fees waive off, right. तो इस तरीके से आपको 5 टाइप से सीट को डिवाइड किया गया। चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं CAP Round 1 के होम यूनिवर्सिटी, यानी कि मैं नांदेड़ में रहता हूँ, नांदेड़ के किसी कॉलेज में हूँ जो कि नांदेड़ यूनिवर्सिटी के अंदर आता है। तो मेरा कट ऑफ कितना था, तो 3.7 का कट ऑफ था, ठीक है, जो कि मुझे इजीली मिल सकता है इसमें एडमिशन्स, ठीक है, मतलब कि 3.7 परसेंटेज का कट ऑफ लगाया था। Then other than home university की बात करूँ, यानी कि मैं नांदेड़ में नहीं रहता हूँ ना, नांदेड़ के किसी यूनिवर्सिटी के कॉलेज में मैंने पहले भी अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है, नहीं की है, ठीक है, मतलब तो that is means मैं कहीं अदर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ तो मैं उसमें एडमिशन चाहता हूँ। तो ये अदर देन होम यूनिवर्सिटी का कट ऑफ है 36.97, राइट। इसके बाद इन्होंने ऑल इंडिया सीट और इकोनॉमिक वीकर सेक्शंस और tuition fees waive off, T F W S का मतलब होता है ट्यूशन Fees वेव ऑफ, ये जो सीट है इसके लिए कोई कट ऑफ इन्होंने नहीं लगाई। Then आते हैं हम CAP Round 2 के होम यूनिवर्सिटीज़ पे, जहाँ पे आप देख सकते हो ये 8.13 का यहाँ पे कट ऑफ लगाया और अदर देन होम यूनिवर्सिटी के लिए सेम यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड किया। ओके, तो यहाँ पे नेक्स्ट वन आते हैं हम CAP Round 3। तो CAP Round 2 का जो भी आपका कट ऑफ था उसको उन्होंने कैरी फॉरवर्ड कर दिया, राइट, और उसमें कोई चेंजेस नहीं किया हुआ है। Same other than home universities के अंदर भी इन्होंने कोई चेंजेस नहीं किया। And all India seat economic weaker section और ट्यूशन Fees वे ऑफ में उन्होंने कोई कट ऑफ नहीं लगाया हुआ है, मतलब कि ये टाइप के जो बच्चे हैं उनको एडमिशन नहीं मिलेगा इस यूनिवर्सिटीज़ में। ओके, अब हम मूव ऑन करते हैं सेकंड कॉलेज पे, जो कि है लेडी, ठीक है, Amrit Bai Daga college for women's of common and sorry commerce and science, R Purohit college of H science and H S C दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, एंड टेक्नोलॉजी नागपुर का कॉलेज है ये बेसिकली। अगर मैं इसके कॉलेज के इंस्टीट्यूट कोड के बारे में डिस्कस करूँ तो ये 4007 में आता है, ठीक है, ये इसका इंस्टीट्यूट कोड हो गया, राइट। Then next thing, इसकी होम यूनिवर्सिटीज़ है राष्ट्र संत, ठीक है, तुकादोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटी। तो ये पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी है नागपुर का, तो इसका होम यूनिवर्सिटीज़ है, इसके अंडर जितने आते सब वो होम यूनिवर्सिटी के अंदर जाएंगे। और मैं बता दूं इसका जो स्टेटस है वो है गवर्नमेंट एडेड नॉन माइनॉरिटीज़, यानी कि ये गवर्नमेंट कॉलेजेस है जिसमें Fess कम होगी आपकी। चलिए तो Fess के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। पर ईयर यानी कि फर्स्ट ईयर की जो Fess है वो 25,216 रुपीज़ है, ठीक है, ये लास्ट ईयर डेटा के बेसिस पे हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। एंड then next one आते हैं हम लोग ड्यूरेशन ऑफ कोर्स। तो 4 इयर्स का यहाँ पे कोर्सेस है। CAP Round 1 में जो इनका कट ऑफ था वो 93.72 का था एंड CAP Round 2 में 90.23 का हो गया एंड CAP Round 3 में उसको कैरी फॉरवर्ड किया गया, यानी कि CAP Round 2 and CAP Round 3 में कोई चेंजेस नहीं किया गया। आते हैं हम CAP Round 1, CAP Round 2 and CAP Round 3 के सेम 5 टाइप के सीट को डिवाइड करते हुए कट ऑफ के बारे में। तो होम यूनिवर्सिटी यानी कि जो नागपुर यूनिवर्सिटीज़ है, ठीक है, राष्ट्र संत जो उनका था वो यूनिवर्सिटीज़ में आ, होम यूनिवर्सिटी आता है तो 1.16 का यहाँ पे कट ऑफ है और फिर CAP Round 2 में 29.06 का है एंड CAP Round 3 में भी सेम। एंड then other जितने भी है यहाँ पे जो सीट है, सीट के टाइप से other than home university, all India economic weaker sections और ट्यूशन Fees वे ऑफ, इसमें कोई चेंजेस उन्होंने नहीं किया, मतलब इनका कोई कट ऑफ ही नहीं लगाया है। चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं थर्ड कॉलेज पे, जो कि है युगांतर एजुकेशन सोसाइटी श्री बाला साहेब, ठीक है, Tripure college of hotel management catering technology Nagpur. तो ये नागपुर का है कॉलेज, ठीक है। तो इसका इंस्टीट्यूट कोड है 4219, यहाँ पे आप देख सकते हो। Then इसके बाद आते हैं हम इसके होम यूनिवर्सिटी, तो सेम ये होम यूनिवर्सिटी क्योंकि ये नागपुर का कॉलेज है तो ये नागपुर के यूनिवर्सिटीज़ में आता है, ठीक है। राष्ट्र संत, ठीक है, तुकादोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटीज़। और अगर मैं इसके स्टेटस की बात करूँ तो ये अनएडेड कॉलेज है, यानी कि ये प्राइवेट कॉलेज है, गवर्नमेंट नहीं है, इसीलिए इसका जो फीस होगा वो 88,000 फर्स्ट ईयर का होगा और ड्यूरेशन 4 ईयर्स है, तो आप कैलकुलेट यहाँ पे कर सकते हो। आते हैं हम कट ऑफ पे, तो इनका जो कट ऑफ था CAP राउंड 1 का वो 85.81 था एंड CAP राउंड 2 3 में सेम किया गया, मतलब कि इसमें कट ऑफ में कोई भी चेंजेस नहीं किया गया। आते हैं अभी हम CAP राउंड 1 2 3, जैसे मैंने बता दिया कि तीनों का सेम था, तो मतलब इन्होंने जो CAP राउंड 1 में कट ऑफ निकाला था उसको ही कैरी फॉरवर्ड किया रिमेनिंग कट ऑफ में। अगर होम यूनिवर्सिटी के बारे में बात करें तो 21.81, 86 का इन्होंने कट ऑफ रखा था, ठीक है। अदर देन होम यूनिवर्सिटी की बात करें तो उन्होंने 88.83 का रखा था, ठीक है, क्योंकि अदर देन होम यूनिवर्सिटीज़ है। एंड ऑल इंडिया में उन्होंने 49.51 का कट ऑफ रखा और इकोनॉमिक वीकर सेक्शंस में 75.78 का 58 का कट ऑफ था। Tuition fees waive off scheme के लिए कोई भी यहाँ पे कट ऑफ नहीं था। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं कॉलेज नंबर 4 जो कि है Tuli college of hotel management Nagpur. ये भी नागपुर है, तो इनका होम यूनिवर्सिटी आपको पता चल गया होगा, ठीक है। सेम यहाँ पे इनका होम यूनिवर्सिटीज़ है और जिसका कोड है 4221, राइट। अगर मैं इसके स्टेटस की बात करूँ तो ये भी अनएडेड कॉलेजेस है, ठीक है, मतलब प्राइवेट है, इसका फीस भी ज़्यादा होगा, तो 75,000 फर्स्ट ईयर का फीस है, 4 इयर्स का कोर्सेज है। कट ऑफ देखते हैं यहाँ पे, फर्स्ट जो कट ऑफ था CAP राउंड 1 का वो 88.83 का था, ठीक है। बाद में इन्होंने कोई चेंज, यहाँ पे एक्चुअली ये रॉन्ग है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया, ठीक है, याद रखिए इसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया। एंड CAP राउंड 3 में भी कोई ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे नहीं किया गया, ठीक है, मतलब 88.83 का ही कट ऑफ इसमें रखा गया है। एंड नेक्स्ट थिंग, अगर मैं इसके CAP राउंड 1 2 3 के home other all India economic weaker section और टी एफ डब्ल्यू एस के बारे में बात करूँ तो उन्होंने होम यूनिवर्सिटी में 6.04 का कट ऑफ रखा था, ठीक है, मतलब कि बहुत ही इजीली एडमिशन मिल सकता है जो होम यूनिवर्सिटी के अंडर आते हैं। अदर देन होम यूनिवर्सिटी थे उनके लिए 18.83, जैसे कि अभी आप मुंबई में रहते हो और आप नागपुर के इस कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं तुली कॉलेज में, तो आप एडमिशन ले सकते हो जिसका कट ऑफ है 18.83 का, ठीक है।
एंड इसका Fees मैंने बता दिया सेवेंटी फाइव थाउजेंड Fees है। ऑल इंडिया में उन्होंने इलेवन पॉइंट वन टू का Cut Off रखा। इकोनॉमी वीकर सेक्शन और other than sorry tuition fees waive off के लिए कोई भी Cut Off उन्होंने नहीं रखा हुआ है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं कॉलेज नंबर फाइव, ठीक है, Mahatma Gandhi Vidya Mandir college of hotel management and catering technology Nashik, जो कि नासिक में सिचुएटेड है। आप देख सकते हो ये कॉलेज, ठीक है। एंड then इसका जो इंस्टीट्यूट कोड है वो है फिफ्टी टू नाइनटीन। एंड अगर मैं इसके होम यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो ये सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटीज़, ठीक है, जो कि ये फेमस यूनिवर्सिटीज़ है एक, बेसिकली सब इसको जानते ही होंगे क्योंकि इसके नंबर ऑफ द ब्रांचेस है इस यूनिवर्सिटी के नंबर ऑफ कॉलेजेस है, जो कि मुंबई में भी एक कॉलेज इसका सिचुएटेड है, जो कि नवीन, नव, नवी मुंबई साइड है बेसिकली। हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम Mahatma Gandhi Vidya Mandir college of hotel management and catering technology के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसका जो स्टेटस है ये भी प्राइवेट कॉलेज है, तो इसका Fees फोर इयर्स का है two lakh twenty five thousand. याद रखिए मैंने यहाँ पे टोटल Fees बता दिया है two lakh twenty five thousand for four years. अगर मैं इसका वन ईयर्स का Fees निकालूँ तो अराउंड कुछ जाता है forty, sorry fifty six, fifty six something इसका Fees है, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास कोई Fees है इसका पर ईयर्स का। लेकिन ये लास्ट ईयर के डेटास के बेसिस में यहाँ पे डिस्कस करता हूँ, ठीक है। अगर कॉलेज अगर इसमें Fees में कोई चेंजेस करता है तो वो कॉलेज के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट अगर ड्यूरेशन से बा-, बात करूँ तो फोर इयर्स का ड्यूरेशन है, तो that is means four lakh, two lakh twenty five thousand इसका Fees होगा। CAP Round वन में इन्होंने जो Cut Off रखा था वो eighty one point eight six का था। CAP Round two and CAP Round three में उन्होंने कोई चेंजेस नहीं किया। तो आते हैं अभी हम home university CAP round one two three सबका सेम है, इसीलिए इन्होंने होम यूनिवर्सिटी में एट पॉइंट वन थ्री का Cut Off रखा। Other than home university all India में कोई चेंजेस नहीं, मतलब कोई भी Cut Off नहीं रखा। And then economy weaker sections के लिए उन्होंने एटी वन पॉइंट एट सिक्स का Cut Off यहाँ पे रखा हुआ है। And tuition fees waive off scheme के लिए भी कोई Cut Off इन्होंने नहीं रखा, ना CAP Round वन टू थ्री में। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं sixth college of hotel management and catering technology, जिसका नाम है हरिभाऊ, हरिभाऊ देखिए Jawale university of hospitality management and catering technology Jalgaon, right. यहाँ पे कॉलेज का पिक देख सकते हो, इसका इंस्टीट्यूट कोड है fifty four point nine zero. और अगर होम यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो कवायत्री, ठीक है, बहिन बहिना बाई चौधरी नॉर्थ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटीज़, ये इस यूनिवर्सिटी के अंडर आता है। और स्टेटस की बात करूँ तो ये अनएडेड कॉलेज है, उसका Fees sixty thousand per years का है और फोर इयर्स का कोर्स है। कैलकुलेशन कर सकते हो, टू लाख फोर्टी थाउजेंड की Fees हो जाएगी। नेक्स्ट CAP Round 1 के बारे में बात करो तो 46.51 का इन्होंने कट ऑफ रखा। CAP Round 2 3 में कोई कट ऑफ इन्होंने नहीं रखा। मूव ऑन करते हैं हम CAP Round 1 2 3 में, तो फर्स्ट वन आते हैं हम होम यूनिवर्सिटी में भी इन्होंने कोई कट ऑफ नहीं रखा, ठीक है ना, अदर देन होम यूनिवर्सिटीज़ में ना ऑल इंडिया में उन्होंने कोई कट ऑफ यहाँ पे रखा हुआ है, राइट। और ना ही उन्होंने ट्यूशन Fees वे ऑफ के लिए रखा, उन्होंने सिर्फ जो कट ऑफ रखा था वो इकोनॉमी वीकर सेक्शंस के लिए रखा, जिसका कट ऑफ था 46.51 का, राइट। और CAP Round 2 3 में कोई भी उन्होंने कट ऑफ नहीं रखे किसी भी सेशंस के लिए, राइट। अब मूव ऑन करते हैं सेवेंथ कॉलेज पे, जिसका नाम है Maharashtra state university sorry institute of hotel management and catering technology Pune, right. यहाँ पे देख सकते हो ये कॉलेज का पिक है और जिसका इंस्टीट्यूट कोड है fifty sorry sixty five forty का, राइट। अगर मैं इसके होम यूनिवर्सिटी के बारे में डिस्कस करूँ तो ये आ गया सावित्री बाई, ठीक है, फुले पुणे यूनिवर्सिटीज़। और स्टेटस की बात करूँ तो ये अनएडेड कॉलेज है। Fees की बात करूँ तो 76,000 इसका Fees है पर ईयर्स का। और कोर्सेज आपको मालूम ही है कि 4 इयर्स। एंड then अगर मैं CAP Round 1 के बारे में डिस्कस करूँ तो ये 96.27 से कट ऑफ इन्होंने स्टार्ट किया हुआ था, ठीक है। 2 एंड 3 में कोई चेंजेस उन्होंने नहीं किया हुआ है, तो मतलब कोई चेंजेस नहीं है, मतलब CAP Round 1 का जो कट ऑफ था उसको CAP Round 2 3 में कैरी फॉरवर्ड किया है। चलिए आते हैं अभी होम यूनिवर्सिटीज़ में, यानी कि जिनका कॉलेज सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आता है, तो उनका कट ऑफ था 14.41, जो कि CAP Round 2 and 3 में सेम है। अदर देन होम यूनिवर्सिटी में 2.55 का इन्होंने रखा, मतलब कि उन्होंने अदर देन होम यूनिवर्सिटी में कट ऑफ बहुत ही कम कर दिया। एंड ऑल इंडिया में 36.97 का, इकोनॉमी वीकर सेक्शंस के लिए 72.09 का and tuition Fees waive off के लिए 46.51 का कट ऑफ यहाँ पे रखा हुआ है। याद रखिए ये सेम कट ऑफ आपका CAP Round 2 and 3 में भी कैरी फॉरवर्ड था। आते हैं अभी कॉलेज नंबर 8 पे, जिसका नाम है all India Shri Shivaji memorial society college of hotel management and catering technology Pune. तो ये भी पुणे है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका जो होम यूनिवर्सिटी है वो है सावित्री फुले पुणे यूनिवर्सिटी, जिसका इंस्टीट्यूट कोड है 6541, राइट।
Then status है अनएडेड ऑटोनॉमस, ये ऑटोनॉमस कॉलेज है, याद रखिए, ठीक है, मतलब फिर भी ये अंडर आता है सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी के अंदर। एंड इसकी फ़ीस की बात करूँ तो ये ऑटोनॉमस कॉलेज है तो इसीलिए इसका फ़ीस बहुत ज़्यादा होगा as compare to the other. तो इनका पर ईयर यानी कि फर्स्ट ईयर का जो फ़ीस है वो है one lakh fifteen thousand, right. और इसका जो ड्यूरेशन है वो फोर इयर्स का, इनका जो कट ऑफ है वो ninety nine point three zero का था, जिन्होंने CAP Round 2 में चेंज ना करते हुए CAP Round 3 में चेंज कर दिया 96.27 पे, ठीक है। Then आते हैं अभी CAP Round 1 पे, तो CAP Round 1 का जो होम यूनिवर्सिटीज़ है उनके लिए कट ऑफ था 80.83, अदर देन होम यूनिवर्सिटी में 6.04 का रखा हुआ है और ऑल इंडिया के लिए इन्होंने 18.83 का रखा हुआ है। एंड then इसके बाद economy weaker sections 14.41 and then tuition fees waiver scheme के लिए 36.97 का यहाँ पे कट ऑफ रखा हुआ है, ठीक है। CAP Round 2 and CAP Round 3 के बारे में मैं डिस्कस करूँ तो इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं था, ठीक है। तो इन्होंने दोनों के लिए सेम कट ऑफ यहाँ पे रखा हुआ है जिसका है 18.83 का, और फिर बाद में अदर देन होम यूनिवर्सिटी में उन्होंने 8.13 का कट ऑफ यहाँ पे रखा हुआ है। अगर आप CAP Round 1, 2 and 3 के ऑल इंडिया को देखोगे तो दोनों सेम ही हैं। वीकर इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए भी सेम रखा हुआ है और ट्यूशन Fees वे ऑफ के लिए भी सेम, यानी कि इन्होंने जो चेंजेस दिखाई है वो अदर देन होम यूनिवर्सिटी के लिए यहाँ पे कट ऑफ को चेंजेस दिखाई है, अदरवाइज सबके लिए सेम रखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं नाइन्थ कॉलेज डी वाई पाटिल। ये आपको मालूम होगा डी वाई पाटिल बेसिकली ये नवी मुंबई साइड भी है और पुणे में भी इसका कॉलेज है, ठीक है। तो इसीलिए ये पुणे में है तो इसका जो होम यूनिवर्सिटीज़ होगा वो सावित्री बाई फुले एंड पुणे यूनिवर्सिटी ही होगा। यहाँ पे आप पिक देख सकते हो जो कि ये पुणे में कॉलेज है और जिसका इंस्टीट्यूट कोड है sixty five point, uh, sixty five forty two का, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट आते हैं अभी इसके स्टेटस पे, तो ये अनएडेड कॉलेज है और इसका जो 1 ईयर का जो Fees है वो है 1,80,000 का, राइट। और ड्यूरेशन आप देख सकते हो 4 इयर्स का है, तो आप इससे कंपेयर कर सकते हो तो आपको कितना Fees जाएगा, समझ रहे हो। तो seven lakh twenty thousand four years का Fees यहाँ पे होगा, जो कि डी वाई पाटिल ये जो कॉलेज है, ठीक है, इसके अंदर आपका होटल मैनेजमेंट हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे आप मूव ऑन करते हैं हम कट, CAP Round 1 के कट ऑफ पे 91.86, CAP Round 2 and 3 में कोई चेंजेस नहीं किया हुआ है। आते हैं अभी CAP Round 1 के होम यूनिवर्सिटीज़ में, जिसका कट ऑफ था 14.41 का, अदर देन होम यूनिवर्सिटी के लिए उन्होंने 29.06 का कट ऑफ रखा हुआ है।
ऑल इंडिया और इकोनॉमिक वीकर सेक्शंस को उन्होंने कोई कट ऑफ नहीं दिया हुआ है, मतलब इनके लिए कोई सीट अवेलेबल नहीं है। And tuition fees waive off के लिए 25.34 का कट ऑफ रखा, जो कि CAP Round 1 का जो कट ऑफ था वो कैरी फॉरवर्ड हुआ CAP Round 2 में एंड then 3 में, ठीक है। नेक्स्ट अब हम मूव ऑन करते हैं लास्ट कॉलेज जो है Sinhgad institutions of hotel management, ठीक है, एंड कैटरिंग टेक्नोलॉजी, जो कि लोनावाला में ये सिचुएटेड है कॉलेज, याद रखिए, ठीक है, लोनावाला में है, आप देख सकते हो ये ऐसा कुछ कॉलेज दिखता है, ठीक है, दूर से। और इसका जो इंस्टीट्यूट कोड है वो है 6543, ठीक है। अभी मैं आपको कंटिन्यूसली 41, 42 एंड 43 बता रहा था। तो इसका जो होम यूनिवर्सिटीज़ होगा वो भी सेम है, सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी, याद रखिए, जिसका इंस्टीट्यूट कोड 6540 से स्टार्ट होता है और 43 तक, वो सब सावित्रीबाई फुले यूनिव-, अ, पुणे यूनिवर्सिटी में आते हैं। नेक्स्ट इसका स्टेटस ऑब्वियसली ये अनएडेड कॉलेज है और जिसका पर ईयर Fess यानी कि एक साल का जो Fess है वो है 1,67,592, जो कि प्रीवियस ईयर डेटा से ये लिया गया है। नेक्स्ट इसका ड्यूरेशन आप 4 इयर्स का है तो कैलकुलेशन कर सकते हो आपको कितना Fess लगेगा, राइट। नेक्स्ट आते हैं अभी हम लोग CAP Round 1 में, इसका जो कट ऑफ था वो 97.20 का था, जिसमें CAP Round 2 में कोई चेंजेस नहीं हुआ। CAP Round 2 में इसको डिक्रीज करके 91.86 पे लेके आया गया। आते हैं अभी CAP Round 1 के होम यूनिवर्सिटी में, जिसका कट ऑफ रखा गया है 41.339 का, and other than home universities में 79.53 का, ऑल इंडिया में 70.23 and economic weaker sections and tuition fees waive off में कोई भी सीट अवेलेबल नहीं है। CAP Round 2 and 3 में, ठीक है, जो होम यूनिवर्सिटीज था उसके लिए यहाँ पे सेम कट ऑफ होना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे उन्होंने क्या किया, 50 कर दिया, यानी कि इंक्रीज कर दिया है कट ऑफ को, right. And then other than home university में उन्होंने सेम कट ऑफ रखा, इसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया। तो I hope कि ये जो इन्फॉर्मेशन था ये आपको समझ में आ गया कि, और ये आपके लिए वैलिड इन्फॉर्मेशन होगा जो कि महाराष्ट्र सीईटी सेल्स के थ्रू ये, अ, लिया गया जो डेटा था उसके बेसिस पर यहाँ पे मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है, ताकि ये आपके लिए हेल्पफुल हो फॉर the आपके एडमिशन प्रोसेस में। चलिए इस वीडियो में बस मुझे आपके साथ इतना ही डिस्कस करना था। मैंने आपको हर एक टाइप के कॉलेजेस जो सीईटी सेल के थ्रू अप्रूवल कॉलेजेस है उसके बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, जो कि महाराष्ट्र स्टेट में डिफरेंट लोकेशंस पे है, तो जो मैंने आपके साथ डिस्कस करके आपको कम्प्लीटली बता दिया हुआ है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप मुझे लाइक और सब्सक्राइब करके भी मोटिवेट कर सकते हो। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.